नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल में स्वागत है सितला माता के पाँच खास मंदिर 800 साल से नहीं भरा है घड़ा दोस्तों वैसे तो प्रतेक सहर और गाउं में सितला माता का मंदिर रहते ही है एक व्रिच के नीचे सितला माता की मूर्ती आपको हर जगह मिल जाएगी उन में से ही कुछ मंदिरों ने अब भव्य रूप धारन कर लिया है और कुछ ऐसे मंदिर है जो की चमतकारिक है तो आज ऐसे ही मंदिरों के बारे में आज हम आपको बताएंगे राजस्थान के पाली जिले में माता सितला का बहुती प्राचीन और चमतकारिक मंदिर है कहते हैं कि यहां एक घड़ा है जो 800 साल से भड नहीं पाया है यहां घड़ा एक पत्थर से ढखा हुआ है साल में दो बार चैतर मास की सितलाष्टमी और जेष्ट मास की पुर्णिमा के दिन इसके धकन को हटाये जाता है जिसमें लोग पानी डालते हैं बक्तों का मानना है कि इस चमतकारी घड़े में अब तक अड़ाई लाख लीटर पानी डाला जा चुका है लेकिन घड़ा है कि भढ़ने का नाम ही नहीं ले रहा किदवन्तियों की अनुसार आठ सु साल पहले बाबरा नाम का एक राक्चस था उसके आतंक से सब परिसान थे जब लोगों के घर में साधी होती तो राक्चस दुले को मार देता था तब वहां के ब्रामनों ने सितला माता की पुझा की सितला माता गाओं के एक ब्रामन की सपने में आई और उन्होंने कहा कि जब उसकी बेटी की साधी होगी तब वह राक्चस को मार देगी साधी के समय सितला माता एक छोटी कन्या के रूप में मौजूद थी माता ने अपने घुटनों से राक्षस को दबोच कर उसे मार डाला इस दोरान राक्षस ने सितला माता से वर्दान मांगा कि गर्मी में उसे प्यास जादा लगती है इसलिए साल में दो बार उसे पानी पिलाना होगा सितला माता ने उसे ये वर्दान दे दिया तबी से ये परंपरा चली आ रही है जबलपूर के पास पालन में है घमापूर सितलामाई मार्ग पर पुरा तत्विक महत्वका एसिया का संभवत एकमात्र विशाल तम सितलामाई का मंदिर इसी प्रकार गुरगाओं के गुरुग्राम में सितला मता का प्राचिन मंदिर इस्थित है देश के सभी प्रदेसों से स्रधालू यहां मनत मांगने आते हैं गुरुगाओं का सितला मता मंदिर देश भर के स्रधालू के आस्था का केंदर है यहां साल में दो बार एक एक माह का मिला लगता है यहां के सितला माता की कहानी महाभारत काल से जुड़ी है महाभारत के समय में भरदवन्सियों के कुल गुरू कृपाचारी की पत्नी सितला देवी गुरुमा के नाम से गुरुड द्रोन की नगरी गुरुगाओं में सितला माता की पूजा होती है लगबग 500 सालों से ये मंदिर लोगों की आस्था का केंदर बना हुआ है लोगों की मानत है कि यहां पूजा करने से सरीर पर निकलने वाले दाने जिने इस्थानिय बोलचाल भासा में माता कहते हैं नहीं निकलते बोपाल की बड़ी ज्हील के किनारे भियाईपी रोड इस्थित सितला माता मंदिर सहर के प्राचीन मंदिरों में से एक है इस मंदिर में करीब 2800 बरस पुरानी माता सितला देवी और वीर महाराज की प्रतिमाए आज भी उसी अस्थान पर बिराजमान है तलाब के किनारे फतेगड चेतर में स्थितिय है मंदिर सुरू में खुले अस्थान पर था नीम, पीपल और बरगत के पेड़ के नीचे माता सितला देवी और वीर महाराज की प्रतिमाए बिराजमान थी बाद में जन सहयोग से मंदिर बनवाया गया लखनव के बाजर खाला छेतर के अंतरगत आने वाले महला महन्दी गज में सितला माता के एक प्रसीद एतियासिक मंदिर है यहाँ पर हुली के आठवे दिन सितला माता पर लखनव का मैसुहूर आठो का मिला लगता है तो दोस्तो इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक से और वा सस्प्राइब करें हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद